NTA UGC NET यानी Nimi G Net.
Download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel nimi G net pro पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं UGC NET paper first 2023 exam में जो भी करंट अफेयर आने वाला है उसके बारे में हम बात करेंगे। हायर एजुकेशन में कंप्लीट करंट अफेयर आपको करवाएंगे और यहाँ से हमारा 1 से 2 क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आता ही आता है। और इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे NIRF ranking की, AISHE report की, visitor award, QS world ranking और फेक यूनिवर्सिटी के बारे में। और इससे रिलेटेड दोस्तों हमारी ये जो वीडियोस हैं इसकी PDF भी आपको दी जाएगी। वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे फ्री में आप PDF कैसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने फ़ोन में और उसे प्रिंट आउट कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना क्योंकि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है।
दोस्तों NTA UGC NET exam 2023 को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है? नंबर 1 पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट स्टडी नोट्स मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर 2 पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर 3 पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2022 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर 4 पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2022-23 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आज के वो अलग है, ICT के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर 5 पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर 6 पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। नंबर 7 पे दोस्तों आपको मैथ और DI के क्वेश्चन सोल्व किए हुए मिलेंगे नोट्स के अंदर। इस दौरान दोस्तों वीडियोस आपको लाइव प्लस में रिकॉर्डेड मिलेगी। जो दोस्तों लाइव क्लास लेना चाहता है वो लाइव ले सकता है और जो रिकॉर्डेड देखना चाहता है वो रिकॉर्डेड क्लास भी देख सकता है। इस दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो इसकी कोर्स की प्राइस हम बात करें तो 7 से 8 हज़ार रुपये इसकी फीस बनती है, लेकिन आपसे इतना पैसा नहीं लिया जा रहा दोस्तों। आप 500 से लेकर 1000 रुपये में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पर ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।
जी तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों NIRF ranking के बारे में बात करते हैं। और इसमें जो हमारा सबसे पहला डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है दोस्तों वो ये बनता है कि NIRF की फुल फॉर्म बताइए, इसकी फुल फॉर्म क्या है। इसकी फुल फॉर्म है दोस्तों नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क। ये हमारा एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है तो आप इसे याद रखना जी। इसका मतलब क्या है और इसे कब शुरू किया गया था इसके बारे में हम जानने की कोशिश करते हैं। राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क भारत में उच्च शिक्षा के सभी संस्थानों को रैंक प्रदान करने के लिए दिया जाता है और इसे मानव संसाधन विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया था। और कब शुरू किया गया था? 29 सितंबर 2015 को इसे लॉन्च किया गया जी। और इसमें देखते हैं दोस्तों इसमें टॉप यूनिवर्सिटी में IISc Bengaluru को पहला स्थान और दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय को दूसरा और जामिया मिलिया इस्लामिया को तीसरा स्थान मिला है 2022 की जो सूची जारी हुई है उसके अंदर। और दोस्तों एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि अभी जैसे हमारा 2023 एग्ज़ाम होने वाला है तो उसके अंदर जो हमारी लिस्ट आएगी वो 2022 वाली लिस्ट आएगी, क्योंकि 2023 की लिस्ट हमारे जुलाई 2023 में रिलीज़ होगी, तो हमें ये लिस्ट देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जी। और इसको हम सिलसिलेवार देखेंगे, सही से इसको समझने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, ये जो इसके अंदर कैटेगरी है, 11 कैटेगरी के अंदर ये रैंकिंग दी जाती है और इन सभी कैटेगरियों को हम आसानी से ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। ये देखिए 2022 में 11 कैटेगरी कौन कौन सी थी। एक थी ओवरऑल कैटेगरी, फिर विश्वविद्यालय, फिर मैनेजमेंट, कॉलेज, फार्मेसी, चिकित्सा, इंजीनियरिंग, वास्तुकला और ARIIA कानून रिसर्च संस्थान इसके अंदर शामिल किए गए थे। और इस लिस्ट में IIT Madras ने पिछले साल की तरह इस साल भी ओवरऑल शैक्षणिक संस्थानों और इंजीनियरिंग कैटेगरी में अपना नंबर 1 स्थान बनाए रखा है। IIT Madras दोस्तों पिछले साल भी टॉप रैंकिंग में था, अब की बार भी ये एक तो ओवरऑल रैंकिंग में नंबर 1 पे है और एक इंजीनियरिंग कैटेगरी में नंबर 1 पे इसने स्थान बनाया है जी। और इसके जो मापदंड है दोस्तों, किस किस के तहत ये और कैटेगरी दी जाती है वो हम देख लेते हैं। ये हमारा एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है जी। तो ये जो रैंकिंग है एक तो टीचिंग, लर्निंग और रिसोर्स के अनुसार दी जाती है। जो जब भी हम किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ाने जाते हैं, अगर हमारे पास PhD है, नेट क्वालिफाई है, रिसर्च पेपर लिख रखे हैं, तो वो हमें ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे, क्योंकि हमारी क्वालिफिकेशन के हिसाब से ही उनकी रैंकिंग भी उनको मिलती है। और रिसर्च प्रोफेशनल प्रैक्टिस के हिसाब से ये रैंकिंग दी जाती है। ग्रेजुएशन आउटकम, कितना अचीवमेंट प्राप्त किए स्टूडेंट ने, उस हिसाब से। फिर है आउटरीच एंड एक्सक्लूसिविटी, महिलाओं के प्रतिनिधित्व पर विशेष जोर देना, महिलाओं को कितना वो प्रोत्साहित कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं उनके लिए, ये भी ध्यान रखा जाता है। फिर है परसेप्शन, धारणा, किसी संस्था की धारणा को भी महत्वपूर्ण माना जाता है इसके अंदर जी। तो इसमें से यहाँ से हमारा क्वेश्चन आ सकता है। आगे हम बात करें, जैसे ये 11 कैटेगरी हमने बात कर ही ली है, इन 11 कैटेगरी के अंदर हमारा ये रैंकिंग दी जाती है। देखो डेंटल कैटेगरी जो है एक नई ऐड हुई थी इसके अंदर पिछले साल, तो इसे आप याद रखना और ये आप एक बार देख लेना। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सी कैटेगरी में NIRF ranking नहीं दी जाती, ये भी आ सकता है, और कौन सी में दी जाती है वो भी ये पूछ सकते हैं। तो कुछ भी ये पूछ सकते हैं जी। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों NIRF ranking 2022 जो लिस्ट है इसके अंदर ओवरऑल टॉप 5 संस्थान कौन से हैं। ओवरऑल की बात करते हैं दोस्तों, ओवरऑल के अंदर हमने पढ़ा था IIT Madras, IISc Bangalore, IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Kanpur जी। तो ये है हमारी ओवरऑल। और उसके बाद में हम बात करें top medical college in India list 2022 के अंदर बात करें तो IIMS Delhi, PGIMER Chandigarh, CMC Vellore और NIMHANS Bangalore, BHU Varanasi. और दोस्तों इसके अंदर आपको ये पांचों याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप स्टार्टिंग के 3 याद रख सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा कि निम्नलिखित को क्रम वाइज लगाइए, क्रम वाइज हमारा लगाना आ सकता है, तो आप 3 से 4 याद कर सकते हैं इसमें जी। और आगे हम बात करते हैं दोस्तों टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज की अगर हम बात करें तो IIT Madras. IIT Madras हमारा ओवरऑल में भी नंबर 1 पे था और इसमें इंजीनियरिंग में भी नंबर 1 पे हैं, आप इसे याद रखना। फिर है IIT Delhi, IIT Bombay, IIT Kanpur और IIT Kharagpur जी। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों टॉप डेंटल कॉलेज की अगर हम बात करें तो Saveetha Institute of Medical and Technical Science Chennai, Manipal College of Dental Science और डॉक्टर DY Patil Vidyapeeth Pune जी, इनको ये रैंकिंग दी गई है। उसके बाद में अगर हम बात करें टॉप मेडिकल इंस्टीट्यूट की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आता है, एक मिनट रुकिए, हाँ जी, टॉप मेडिकल इंस्टीट्यूट में All India Institute of Medical Sciences Delhi, Post Graduation Institute of Medical Education and Research Chandigarh और फिर है वेल्लोर। दोस्तों अब हम बात करते हैं top MBA college in India. अब देखिए इसके अंदर जो जो हमारे टॉप में रहे हैं वो हम देखते हैं। और ये है दोस्तों IIM Ahmedabad, IIM Bangalore, IIM Calcutta और IIT Delhi, तो आप इसको देख लेना भाई। उसके बाद में हम फार्मेसी की बात करें तो दोस्तों Jamia Hamdard Delhi, National Institute of Pharmaceutical Education and Research Hyderabad, Panjab University. तो ये सारे के सारे आप देख लेना और ये आपको नोट्स बिल्कुल फ्री में मिलेंगे, सभी दोस्तों को ये फ्री में नोट्स मिलेंगे और आपको ये कैसे लेने हैं वो मैं आपको थोड़ी देर में अभी बताने वाला हूँ, तो वीडियो में हमारे साथ बने रहना। और उसके बाद में हम बात करें दोस्तों हमारे पास रिसर्च के अंदर किस किस को ये रैंकिंग मिली है, ये इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस और IIT Madras और IIT Delhi. उसके बाद में हम बात करें लॉ की बात करें तो इसके अंदर National Law School of India University Bangalore और NLU Delhi और सिम्बायोसिस लॉ स्कूल ये है दोस्तों। उसके बाद में हम बात करें आर्किटेक्चर में IIT Roorkee, और NIT Calicut और IIT Kharagpur. और टॉप 5 कॉलेज, हाँ दोस्तों ये हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आ गया भाई, इसमें से हमेशा एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है, यहाँ से टॉप 5 कॉलेज में से एक क्वेश्चन पूछा जाता है जी। तो टॉप 5 कॉलेज जो हमारे रहे हैं वो मिरांडा हाउस नई दिल्ली और हिंदू कॉलेज नई दिल्ली और प्रेसिडेंसी कॉलेज चेन्नई और लोयोला कॉलेज चेन्नई और फिर lady Shri Ram college for women New Delhi. और इसमें देखिए दोस्तों ये जो मिरांडा हाउस है और लेडी श्री राम कॉलेज है, ये दो कॉलेज लगभग इनकी पोजीशन हर बार टॉप 5 के अंदर आती ही आती है। आप अगर पीछे का रिकॉर्ड उठा के देखोगे तो आपको ये पोजीशन मिल जाएंगी। और अब की बार फिर से इनकी पोजीशन आई है। और यहाँ पे एक चीज़ और नोट करने वाली है, दिल्ली की जो पोजीशन है दोस्तों तीन है, देखिए एक ये रहा दिल्ली, एक ये रहा और एक ये रहा। 3 कॉलेज है दिल्ली के जिनकी टॉप 5 में पोजीशन आई है और 2 कॉलेज चेन्नई के हैं। तो ये हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और उसके बाद में हम बात करें दोस्तों top 5 university list. Top 5 university कौन सी है? IISc Bangalore, JNU और जामिया मिलिया इस्लामिया, फिर है ये जादवपुर यूनिवर्सिटी कोलकाता और अमृता विश्वविद्यापीठ कोयम्बटूर जी। तो आप इनको देख लेना भाई। और ये हमारी लेटेस्ट रिपोर्ट थी यहाँ पे। और उसके बाद में अगर हम बात करें दोस्तों, अगला जो हमारा करंट अफेयर आता है वो है AISHE report 2020-21। अब देखिए इसे 2020-21 रिपोर्ट क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये देखिए ये हमारी अपडेट कब हुई थी, 29 जनवरी 2023 को ये अपडेट हुई थी। और 2022-23 की जो रिपोर्ट है वो आगे आएगी। ये रिपोर्ट हमारी 2020-21 की है, लेटेस्ट रिपोर्ट है। कई दोस्त ये कहेंगे कि सर 22 की तो है ही नहीं, तो 22 की हमारी 2023 के अंदर अपडेट होगी आगे आने वाले समय में। तो अभी जो लेटेस्ट अपडेट है हमारा यही है। तो इसके अंदर क्या है, 29 जनवरी 2023 की शिक्षा मंत्रालय ने all India survey on higher education की रिपोर्ट जारी की थी 2020-21। और इसके अंदर क्या कहा गया था दोस्तों, ये पहली ऐसी रिपोर्ट थी जिसे एक मिनट रुकिए, हाँ जी, ये पहली हमारी रिपोर्ट थी, पहला सर्वेक्षण था जो वेब डेटा कैप्चर फॉर्मेट के माध्यम से पूरा किया गया था। इसके अंदर ऑनलाइन जो भी कंडीशन थी वो अप्लाई की गई थी, ऑनलाइन डेटा ही फिलअप करवाया गया था। पहले क्या था, ऑफलाइन तरीके से होता था, तो इन्होंने सब कुछ ऑनलाइन तरीके से संग्रहण किया डेटा का। हाँ जी। और उसके बाद में जो हमारे इम्पोर्टेंट है, इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें वही हम करेंगे, बाकी आप इसको पढ़ना चाहे तो आप इसे पढ़ लेना भाई। और इसके जो प्रमुख बिंदु है वो देखते हैं हम। छात्र नामांकन अनुपात कितना है जी, सभी नामांकनों वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार है ये। सकल नामांकन अनुपात जिसे GER कहते हैं, 2 अंक बढ़कर 27.3 हो गया है। उच्चतम नामांकन स्तर स्नातक स्तर पर देखा गया जो 78.9% था। उच्च शिक्षा कार्यक्रमों में महिला नामांकन जो पहले क्या था 2019-20 में 45% था और जो 2020-21 में बढ़कर 49% हो गया है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग और गणित में महिलाओं का नामांकन डाउन हुआ है, कम हुआ है। ये हमारा क्वेश्चन आ सकता है। हाँ जी। और आगे हम बात करें दोस्तों लैगिंग समानता की, अगर हम बात करें जीपीआई की, महिला जीईआर और पुरुष जीईआर अनुपात वर्ष 2017-18 के 1 से बढ़कर 2020-21 में 1.05 हो गया है। तो यहाँ से हमारे क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बार आते हैं दोस्तों, जीईआर कितना हो गया है और ये जीपीआई कितना हो गया है, तो ये आप देख लेना, यहाँ से हमारा क्वेश्चन बन सकता है। दिव्यांगजन का आप देख सकते हैं, दिव्यांगजन का घट कर कितना हो, पहले कितना था 92,831 था और अब जो इनका एनरोलमेंट कितना हो गया 79,035 हो गया है। और मुस्लिम छात्रों का आप देख सकते हैं, मुस्लिम छात्रों का एनरोलमेंट पहले 5.5% था जो कि अब 4.6% हो गया है। और एक और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमारा यहाँ से बनता है इसका कि जो टॉप राज्य हैं नामांकन के मामले में, एनरोलमेंट के मामले में, वो कौन कौन से टॉप 6 राज्य हमारे कौन से हैं। ये है उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, कर्नाटका और राजस्थान। इनमें एनरोलमेंट बहुत ज़्यादा हुई है, ये टॉप 6 राज्य हैं। तो इनको क्रम वाइज लगाना एग्जाम में आ सकता है, इसको आप देख लेना। और उसके बाद में हम बात करें विश्वविद्यालय और कॉलेजों की संख्या की, अगर हम बात करें संख्या की, तो देखो 2020-21 के दौरान विश्वविद्यालयों की संख्या 70 अधिक हो गई है जी, यूनिवर्सिटी है जो 70 अधिक बढ़ गई है और कॉलेजों की संख्या 1453 बढ़ गई है। और देखिए वर्ष 2020-21 में 21.4% सरकारी कॉलेजों में कुल नामांकन का 34.5% हिस्सा था। ये आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लेना, कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। अच्छा एक चीज़ और है, ये देखिए कॉलेज पहले क्या था, वो एनरोलमेंट की बात कर रहे थे कि स्टूडेंट का एनरोलमेंट कौन से राज्य में कितना है, वो हमने बात की। अब हम बात करें कि कॉलेजों की संख्या की अगर हम बात करें तो इसमें टॉप 8 राज्य कौन कौन से हैं। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, ये दोनों राज्य तो हमारे नामांकन में भी सेम थे और यहाँ कॉलेज के मामले में भी टॉप है ये दोनों के दोनों। फिर है कर्नाटका, फिर महाराष्ट्र, सॉरी कर्नाटका, राजस्थान, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और गुजरात जी। तो आप ये देख लेना। और उसके बाद में एक और जो इम्पोर्टेंट हमारा क्वेश्चन बनता है दोस्तों, वो ये यहाँ से बनेगा हमारा क्वेश्चन, ये है फैकल्टी के बारे में अगर हम बात करें, प्रति 1000 पुरुष फैकल्टी पर महिलाओं का जो आंकड़ा है 1000 पुरुष फैकल्टी पर महिला फैकल्टी का आंकड़ा 2014-15 में 63 था और 2019-20 में 74 था, ठीक है। और वर्ष 2020-21 में 75 हो गया है, 75 हो गया है। तो आप इसे देख लेना भाई जी। और यहाँ पे इसी का ये मुद्दा बना रहे हैं, ये देखिए फैकल्टी की कमी जी। ये कह रहे हैं कि जो हमारे कॉलेज वगैरह के अंदर जो अनुपात है, अनुपात क्या होना चाहिए, 27 स्टूडेंट पे एक टीचर होना चाहिए, लेकिन वर्तमान में कितना है, 24.24:1 है। तो इसे सही करना चाहिए सरकार को जी। और काफ़ी मुद्दे इसमें जैसे अपर्याप्त बुनियादी ढांचा है, तो ये आप करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन हमारे यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएंगे। आप इन चीज़ों को पढ़ लेना भाई, ये नोट्स आपको मिल जाएंगे। और ये नोट्स मैं बस अभी बताने वाला हूँ, एक बार बस ये टॉपिक कर लेते हैं, उसके बाद में हम आपको बताएंगे जी। और भारतीय उच्च शिक्षा प्रणाली में सुधार, जैसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई, उससे हमारा काफ़ी सुधार हुआ है। और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर क्या है, 5+3+3+4 की प्रणाली इसके अंदर आई है, पहले 10+2 की थी जी। और आगे हम बात करें दोस्तों इसके अंदर 6th visitor award, लेकिन ये 6th visitor award करने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ हमारे नोट्स आप किस तरह से ले सकते हैं जी। नोट्स लेने के लिए दोस्तों आपको निमिज नेट वेबसाइट पर जाना होगा, और या फिर इसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। और मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कैसे आपको जाना है। निमिज नेट हमारा चैनल भी है, तो ये देखिए nimig.net, nimig.net ये हमारी वेबसाइट है, इस पर आपको आना है। और यहाँ आके ये देखिए, ये यहाँ पे दिख रहा है ना आपको nimig.net, nimi g net, ये हमारी वेबसाइट है। यहाँ पे जब आप आओगे तो स्टार्टिंग में ऊपर ही आपको ये मिल जाएगा हायर एजुकेशन में कंप्लीट करंट अफेयर, ठीक है। ये पोस्ट आपको मिल जाएगी, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने पूरा करंट अफेयर आ जाएगा जी। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये रहा हमारा करंट अफेयर, नीचे ये रहा, ये देखिए NIRF ranking ये रही हमारी, ठीक है। और ये देखिए पिछली बार की तरह इस साल वो सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको टीच कर रहा हूँ वो ये देखिए, ये हमारे पैरामीटर आ गए यहाँ पे, है ना। और ये देखिए ये 11 कैटेगरी आ गई, और उसके बाद में ये देखिए लिस्ट आ गई, टॉप 5 संस्थान आ गए, और टॉप मेडिकल कॉलेज आ गए, और टॉप डेंटल कॉलेज आ गई। ये सारे के सारे आपको यहाँ पे मिलेंगे। उसके बाद में ये देखिए AISHE report आ गई यहाँ पे 2020-21। और उसके बाद में मैं आपको यहाँ पे नीचे और भी चीज़ें दिखाता हूँ। ये देखिए मेन मेन पॉइंट्स जो है वो आ गए यहाँ पे। और ये हमारे 6th visitor award जो अभी हम करने वाले हैं वो आ गए यहाँ पे।
जी। उसके बाद में हम बात करें QS world ranking आ गई, तो आप ये सारे के सारे नोट्स ले सकते हैं। टाइप ऑफ यूनिवर्सिटी आ गई यहाँ पे, और अभी कितनी यूनिवर्सिटी है इंडिया के अंदर, कितनी फेक यूनिवर्सिटी, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। और नीचे देखिए डाउनलोड now, यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने PDF open हो जाएगी और इस PDF को आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं, उसको प्रिंट आउट कर सकते हैं, कुछ भी आप इसके साथ कर सकते हैं। अभी ये हमारी PDF open होगी, ये देखिए ये हमारी PDF open होगी, इस PDF को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो तरीका मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, इसका लिंक आपको हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप डायरेक्टली निमी जी नेट वेबसाइट पे आके ये यहाँ पे nimi g net website के होम पेज पे आके ये ले सकते हैं। और यहाँ पे आपको और भी बहुत सी सारी चीज़ें मिल जाएंगी, उसे भी आप फ्री में ले सकते हैं जी। ये देखिए 2021 2022 के सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर भी हमने यहाँ पे दिए हुए हैं, तो आप इसे भी ले सकते हैं जी। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं हमारा अगला जो टॉपिक है उस पे आते हैं हम जी। एक मिनट, हमारा कहाँ पे गया, हाँ जी, 6th visitor award की बात हम बात करते हैं। ये देखिए छठे विजिटर अवार्ड 2020 इसे बोला जाएगा और ये 12 जुलाई 2021 को अपडेट किए गए थे। ये इस तारीख को ये दिए गए थे 12 जुलाई 2021 को। और 2022 के अभी आए नहीं हैं, उसके नामांकन अभी चल रहे हैं 2022 के जी। और ये कब किए गए थे दोस्तों, 2014 के अंदर इसे शुरू किया गया था, इसकी स्थापना 2014 में की गई थी। और राष्ट्रपति प्रत्येक साल ये अलग अलग अवार्ड देते हैं। इसमें देखिए मानविकी, कला, सामाजिक विज्ञान, भौतिकी विज्ञान, जैविक विज्ञान और प्रौद्योगिकी विज्ञान में ये अवार्ड दिए जाते हैं जी। और 2020 अवार्ड के अंदर दोस्तों हम बात करें तो किस किस को ये दिए गए हैं वो हम देखते हैं। देखिए सबसे पहला जो अवार्ड है अनुसंधान के लिए, रिसर्च के लिए 2020 को विजिटर अवार्ड किसे दिया गया है, मोहम्मद जाहिद अशरफ को ये अवार्ड दिया गया है। और इनको किस लिए ये अवार्ड दिया गया है, राष्ट्रपति ने हाइपोक्सिया इंड्यूस्ड थ्रोम्बोसिस के बारे में अनुसंधान के लिए अवार्ड दिया गया है। जामिया मिलिया इस्लामिया के जैव प्रौद्योगिकी विभाग के प्रोफेसर थे जी। तो ये ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि मोहम्मद जाहिद अशरफ कौन सी यूनिवर्सिटी से संबंध रखते हैं जिन्हें विजिटर अवार्ड दिया गया है। तो ये चीज़ें आप यहाँ से देख लेना, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है हमारे लिए जी। और एक मिनट रुकिए, मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ।
जी। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों इसके अंदर प्रौद्योगिकी विकास के लिए 2022 का जो अवार्ड है वो किसे दिया गया है? प्रीतम देव को दिया गया है। ये तेजपुर यूनिवर्सिटी के भौतिकी विज्ञान के प्रोफेसर हैं जी। इन्हें किस लिए ये अवार्ड दिया गया है? खाद्य पदार्थों की पैकेजिंग के लिए द्विआयामी हीटरो संरचना के साथ बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर फिल्म के विकास पर कार्य करने के लिए ये अवार्ड इनको दिया गया है जी। आगे हम बात करें दोस्तों भौतिकी विज्ञान में अनुसंधान के लिए 2020 का अवार्ड किसे दिया गया है? अनुनय सामंता को ये अवार्ड दिया गया है और ये हैदराबाद यूनिवर्सिटी से संबंधित रखते हैं। और इनको आणविक प्रणाली और सामग्रियों के प्रकाश उत्तेजन से बनी अल्प समय तक जीवित रहने वाली रासायनिक प्रजातियों की स्पेक्ट्रोस्कोपी और गति विज्ञान में योगदान के लिए पुरस्कार दिया गया है। ये सारी चीज़ें आप दोस्तों नोट्स में देख लेना, शायद आपको वीडियो में ये चीज़ें शायद समझ में ना आए, पढ़ने में शायद आपको दिक्कत हो, लेकिन नोट्स में आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। और उसके बाद में दोस्तों हमारे जो इम्पोर्टेंट है वो है QS world ranking 2023 जी। और ये देखिए यहाँ पे हमारा डायरेक्ट क्वेश्चन ये आता है, QS की फुल फॉर्म क्या है, ये हमें पता होनी चाहिए। QS की फुल फॉर्म है दोस्तों क्वेरेली साइमंड। और वैश्विक उच्च शिक्षा थिंक टैंक और दुनिया के सबसे ज़्यादा कंसल्टेड विश्वविद्यालय रैंकिंग पोर्टफोलियो द्वारा जारी की जाती है। ठीक है, ये यहाँ पे एग्जाम में एक बार क्वेश्चन आया था, इसकी फुल फॉर्म क्या है, तो फुल फॉर्म आप यहाँ पे देख लेना जी। और ये देखो इसमें जो टॉप पे जो रही है यूनिवर्सिटी उसके बारे में हम बात करते हैं। लगातार 11वें साल दुनिया के टॉप विश्वविद्यालय पर बना हुआ, क्या बना हुआ है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये हमेशा नंबर 1 पोजीशन पे आता है जी। वैसे यहाँ से हमारा क्वेश्चन नहीं आएगा, हमारा जो क्वेश्चन आएगा वो मैं आपको बताऊंगा जी। पिछले साल की तरह टॉप 100 की लिस्ट में किसी भी भारतीय विश्वविद्यालय को शामिल नहीं किया गया। ये देखो कोई भी हमारा ऐसा विश्वविद्यालय नहीं है जो टॉप 100 में जगह बना पाया हो। और यह छठे साल के लिए सीधे IISc Bangalore को इस समय कितनी रैंकिंग मिली, 155, IIT Bombay को 172। और आगे हम बात करें दोस्तों जी, IIT Delhi को 174वीं रैंकिंग। 3 भारतीय विश्वविद्यालयों ने टॉप 200 में जगह बनाई है जी। ठीक है, IIT Bombay ने पिछले साल 117वें रैंक हासिल किया था, लेकिन अब की बार 172वें रैंक पे वो नीचे गिर गया है। पहले क्या था, 117 था, लेकिन अब 172वां रैंक हो गया है। और अब की बार 3 कॉलेज को रैंकिंग मिली है। वो 3 कॉलेज कौन से हैं, एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए वो 3 कॉलेज हमारे कौन से हैं। एक तो है IISc Bangalore, इसकी रैंकिंग है 155, IIT Bombay 172, IIT Delhi 174 जी।
और उसके बाद में QS world ranking 2023 के मुताबिक यहाँ टॉप 10 भारतीय यूनिवर्सिटी की लिस्ट दी गई है। ये देखिए टॉप 10 यूनिवर्सिटी आप यहाँ पे देखना चाहे तो देख सकते हैं जी। ये देखिए IISc Bangalore की रैंकिंग 186 और बॉम्बे की 117 और IIT Delhi की 185, IIT Madras की है 255 जी। टॉप 3 जो यूनिवर्सिटी है ना उसी में से मोस्टली हमारा क्वेश्चन रिपीट होता है जी। आगे इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो देखते हैं। केवल 27 भारतीय विश्वविद्यालय और संस्थानों को दुनिया के टॉप 1000 विश्वविद्यालयों में जगह मिली है। इंडिया के कितने हैं? 27 विश्वविद्यालय जिसको 1000 में जगह मिली है। इस नंबर में पिछले कुछ सालों में थोड़ी बढ़ोतरी दिखी है। पहले इतनी रैंकिंग नहीं मिलती थी, लेकिन अब ज़्यादा यूनिवर्सिटियों को रैंकिंग मिली है। 2022 में 20 विश्वविद्यालय शामिल थे इसके अंदर, ठीक है। 2021 में 21 थे, 2020 में 23 थे और पहले 24 थे। तो इस तरह से इसकी आप रैंकिंग देख सकते हैं जी। तो ये है दोस्तों हमारी रैंकिंग। और अब हमारा जो टॉपिक रहता है वो मैं टॉपिक दिखाता हूँ आपको। अब रहती है दोस्तों हमारी यूनिवर्सिटी रहती है जी। एक मिनट, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड हम देखते हैं हमारे जो टॉपिक आए हैं जी। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रुकिए दोस्तों। हाँ जी दोस्तों, ये देखिए एक हमारा क्वेश्चन जो आता है एग्जाम में वो आता है यूजीसी की जो यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी कितनी है, वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं कि यूजीसी के अंदर स्टेट, इंडिया के अंदर स्टेट यूनिवर्सिटी कितनी है। तो स्टेट यूनिवर्सिटी आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक मिनट में ये ले लेता हूँ। देखिए ये आप देख सकते हैं अपडेट किया हमने 25 जनवरी 2023 को अपडेट आया था यूजीसी की तरफ से, वो लेटेस्ट अपडेट हमने इसमें इंक्लूड किया है। स्टेट यूनिवर्सिटी इंडिया में कितने हैं? 460 है। डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी कितने? 128 है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी 56 है और प्राइवेट यूनिवर्सिटी 430 है। टोटल यूनिवर्सिटी इंडिया में अभी 25 जनवरी 2023 के अनुसार 1074 है। और अगर हम यूनिवर्सिटी अंडर 12B की बात करें तो स्टेट यूनिवर्सिटी कितनी है? 267 है। डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी 50 है और सेंट्रल यूनिवर्सिटी 56 है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी 25 है। और टोटल यूनिवर्सिटी हमारी यूनिवर्सिटी अंडर 12B में 398 है। इसमें जो क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आए हैं पहले वो यहाँ से आए हैं, यहाँ से हमारे क्वेश्चन आए हैं और एक क्वेश्चन हमारा इसमें से आया है और 4 से 5 क्वेश्चन हमारे इसमें से आए हैं पहले जी। तो आप इनको देख लेना। अब देखिए अब इसमें हमारे टॉपिक और भी रहते हैं, वो हम आगे की वीडियो में करेंगे। जैसे कि एक तो यही हो गया हमारा यूनिवर्सिटी अंडर 12B का मतलब क्या है, तो ये हम आगे की वीडियो में आपको बताएंगे। और यहाँ पे देखिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी क्या है, इसके क्या क्या कार्य है, state university, deemed to be university, इसमें से क्वेश्चन हमारा आता है डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी में। तो इससे रिलेटेड हम वीडियो आगे लेके आएंगे, उसे आप ज़रूर देखना। प्राइवेट यूनिवर्सिटी, मेटा यूनिवर्सिटी, इन सभी से हमारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं जी। तो दोस्तों आज की हमारी ये वीडियो आपको कैसे लगी, इस वीडियो के बारे में आप हमें ज़रूर बताना, और आगे हमें क्या वीडियो बनानी है कमेंट बॉक्स में लिखिए, आगे कौन सा करंट अफेयर चाहिए आपको, कौन सी वीडियो चाहिए। जो दोस्तों ज़्यादा कमेंट करेंगे जिस टॉपिक के बारे में वही टॉपिक हम आगे लेके आएंगे जी। तो आज के लिए अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, thank you very much. और लास्ट में एक बार फिर मैं बता रहा हूँ, इसके नोट्स आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप फ्री में PDF download कर सकते हैं जी। तो आज के लिए अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों, thank you very much, bye bye दोस्तों, बाय बाय।
दोस्तों NTA Ugc Net exam 2023 को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है? नंबर 1 पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट स्टडी नोट्स मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर 2 पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर 3 पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2022 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर 4 पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2022-23 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आ चुके हैं वो अलग है, ICT के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर 5 पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर 6 पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। नंबर 7 पे दोस्तों आपको मैथ और DI के क्वेश्चन सोल्व किए हुए मिलेंगे नोट्स के अंदर। इस दौरान दोस्तों वीडियोस आपको लाइव प्लस में रिकॉर्डेड मिलेगी। जो दोस्तों लाइव क्लास लेना चाहता है वो लाइव ले सकता है और जो रिकॉर्डेड देखना चाहता है वो रिकॉर्डेड क्लास भी देख सकता है। इस दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो इसकी कोर्स की प्राइस हम बात करें तो 7 से 8 हजार रुपए इसकी फीस बनती है, लेकिन आपसे इतना पैसा नहीं लिया जा रहा दोस्तों। आप 500 से लेकर 1000 रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पर ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।